तो हेलो दोस्तों, कई दोस्तों का प्रॉब्लम ऐसे आ रहा है कि ग्रीन स्क्रीन पूरी तरह से हटती नहीं है। तो हम आपको इस वीडियो में यही बताने वाले हैं कि आप लोग पूरी तरह से ग्रीन पर्दा कैसे हटाए। हमारा वीडियो में आप देख सकते हो, एक वीडियो पे ग्रीन स्क्रीन हटी नहीं है और दूसरे में मैंने पूरी तरह से हटा दिया है। तो वीडियो पूरा देख लीजिए, आपको पूरी तरह से समझ आ जाएगा कि हम कैसे हटाते हैं। तो चलिए हम kine master में आ चुके हैं और एक बैकग्राउंड ले लेते हैं। हम बैकग्राउंड ले लेते हैं। इतने में आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए। तो हम यहाँ से दो तीन बैकग्राउंड ले लेते हैं, जो भी हमें पसंद आएगा वही रखेंगे। बैकग्राउंड हमने ऐड कर लिया है, उसकी लेंथ थोड़ी लंबी कर देंगे और हम वीडियो लेके आएंगे। चलिए हम ये वाला वीडियो सिलेक्ट कर लेते हैं। अभी हम चलते हैं क्रोमा की में और एक क्लिक करते हैं। देखो, एक क्लिक में इस तरीके से पर्दा हट चुका है हमारा। तो आप लोगों का क्यों नहीं हटता और आप लोगों का किस तरीके से रहता होगा वो हम यही बता देंगे। तो आप लोगों को एक क्लिक में इस तरीके से रहता होगा, पूरी तरीके से हटता नहीं होगा। तो इसका सॉल्यूशन हम बताएंगे कि आप इस तरीके से रहता है तो पूरी तरीके से किस तरीके से हटा सकते हैं। तो हम दोबारा क्रोमा की में जाएंगे और ये ड्यूरेशन है इसको एडजस्ट करेंगे। तो आप लोगों को देख लेना है कि ग्रीन स्क्रीन पर्दा पूरी तरीके से हटा है या नहीं। तो इस तरीके से एडजस्ट करके आप पूरी तरह से ग्रीन स्क्रीन पर्दा हटा सकते हो। और कई लोग क्या करते हैं, एक ही क्लिक में पर्दा हटाने की कोशिश करते हैं तो उनको इस तरीके से थोड़ा सा ग्रीन स्क्रीन रह जाता है और पूरी तरह से क्लियर नहीं होता। आप लोग थोड़ा एडजस्ट करोगे तभी आप पूरी तरीके से ग्रीन स्क्रीन हटा पाओगे, नहीं तो ऐसे ही ग्रीन स्क्रीन पर्दा थोड़ा सा आपको दिखेगा वीडियो में। आप लोग इतना एडजस्ट करके देखो, कोई भी वीडियो का ग्रीन स्क्रीन पर्दा आप प्रॉपर तरीके से हटा देंगे। तो चलिए आप लोग थोड़ा सा समझ चुके होंगे, तो हम वीडियो को एंड करते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में कार्टून कैरेक्टर के साथ।